समझ लीजिए पेन के भी जरूरत नहीं पड़ेगा आपको दोस्तों, ऐसा क्वेश्चन पूछता है, इतना किताब आईएएस बनना है क्या आप लोगों को। नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों बीएसएफ हेड कांस्टेबल और एएसआई का एग्जाम डेट आ गया, आपको पता होगा। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे इसका जो पिछला वैकेंसी आया था ना, उस टाइम इसका कटअप कितना गया था। तो कटअप जाना इसलिए इंपॉर्टेंट है ना, ताकि आपको आइडिया लगे भैया कितना नंबर इस बार लाएंगे तो हमारा सिलेक्शन होगा। ठीक है, कटअप जान लीजिएगा। इस बार भैया कंपटीशन इतना ज्यादा है ना, वो छूट जाएगा आपका जानकर। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों दोस्तों आपको जो नए छात्र हैं, जो पहली बार तैयारी कर रहे हैं, जो कमजोर छात्र हैं, वो आप तैयारी कैसे करेंगे? देखो सीमित सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको पढ़ाई करना, कुछ ज़्यादा इधर उधर भागना नहीं है। तो सारा स्ट्रेटेजी बताएंगे कैसे एक महीने में बस दोस्तों बचे हुए समय में आपको तैयारी करनी है। पूरा वीडियो देखिएगा तभी आपको फायदेमंद होगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कटअप आएंगे बताएंगे दोस्तों। तीन सौ तेईस पोस्ट था, सत्ताईस नवंबर का इसका पेपर होने वाला है। ठीक है, सत्ताईस नवंबर आज से कितना समय है, एक महीना मान के चलो, एक महीने में आपको तैयारी करनी है। आपको पता होना चाहिए कि इसमें हंड्रेड क्वेश्चन पूछने वाला है, एक क्वेश्चन एक नंबर का, तो दो घंटे इसमें समय आपको मिलेगा। निगेटिव मार्किंग नहीं है। अब निगेटिव नहीं है ना, तो कुछ बच्चे क्या करते हैं ना, जो नए बच्चे हैं, जो पहली बार कंपटीशन का तैयारी कर रहे हैं एग्जाम का, नब्बे तक जाते हैं, बाकी दस क्वेश्चन को छोड़ देते हैं। अरे भाई निगेटिव नहीं है, दस में और दोस्त दस और आप मारोगे, यानी सौ में सौ मारेगे तो दस में तो हो सकता है कि चार क्वेश्चन सही हो जाए तुक्का लगा के, तो छोड़ते क्यों हो? देखिए जिस एग्जाम में निगेटिव मार्किंग नहीं है, हंड्रेड का हंड्रेड टच करके आना है। हंड्रेड का हंड्रेड मारिए, एक भी छोड़ना नहीं है, क्योंकि निगेटिव मार्किंग नहीं है, गलती नहीं कटने वाला आपका। क्लरिकल एप्टीट्यूड से बीस क्वेश्चन रहेगा, आपको तो पता चल गया होगा ना ये क्या है। क्लरिकल एप्टीट्यूड रीजनिंग से भी आसान होता है भैया, देख के चार ऑप्शन होता है, देखना है कौन सा अलग है। आँख का टेस्ट है, समझ लीजिए, आँख तेज है ना तो मार दीजिएगा, बस बहुत आसान है चीज़। अभी तक नहीं पता है ना तो कमेंट कीजिएगा, वीडियो बना के बता देंगे आपको। ठीक है, रीजनिंग से बीस क्वेश्चन, मैथमेटिक्स यानी मैथ से गणित से बीस क्वेश्चन रहेगा। Hindi या English ऑप्शनल है, दोनों में से बीस क्वेश्चन। Hindi कीजिएगा तो Hindi कीजिए, English कीजिएगा तो English कीजिए, Hindi ही कीजिएगा ना, बहुत आसान आता है। कंप्यूटर से बीस क्वेश्चन, ठीक है, बीस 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 बीस, सौ क्वेश्चन। ठीक है, ये दोस्तों आपने सिलेबस देख लिया। अब इसकी तैयारी कैसे करनी है, कैसे पढ़ना है दोस्तों स्मार्ट तरीके से कि एक महीना में सारा कंप्लीट हो जाए सिलेबस। देखिएगा ध्यान से, देखिए दोस्तों, उसके बाद हम आपको कटअप बताएंगे। ध्यान से देखिए बच्चे क्या करते हैं, गलती कहाँ करते हैं। देखिए गलती का सबसे बड़ा रीजन क्या है, आपको जो क्लरिकल एप्टीट्यूड है ना, रोज नहीं पढ़ना है, एक बार देख लिए, दो तीन दिन प्रैक्टिस कीजिएगा ना, धुआं धुआं कर दीजिएगा, बीस में बीस कीजिएगा। कितना कीजिएगा, बीस में बीस कीजिएगा, क्योंकि ये इतना आसान है ना, बस आंख का बता दिए ना तो टेस्ट होता है। ठीक है, बस देखना होता है, मारना होता है। ठीक है, अगर नहीं समझ में आ रहा है अभी बच्चों को क्या होता है, यूट्यूब पर बहुत सारा वीडियो पड़ा हुआ है, क्लरिकल एप्टीट्यूड लिखिएगा ना क्या होता है, किस प्रकार प्रश्न होता है, आ जाएगा। ठीक है, हालांकि प्रैक्टिस सेट भी लिया होगा आपने तो उसमें भी क्वेश्चन इसका मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। ठीक है, रीजनिंग में 20 में दोस्तों आपको कितना उठाना है, 18 नंबर उठाना है। रीजनिंग एकदम आसान आता है। मैथ 12 से 15 नंबर उठा लीजिएगा ना। अच्छा एकदम देखिए क्या पूछेगा मैथ में, परसेंटेज 3 से 4 क्वेश्चन, एवरेज से 2 से 3 question, profit and loss, time and work, CI चक्रवृद्धि ब्याज हो गया दोस्तों, सिंपल इंटरेस्ट, उसके बाद एसआई, ठीक है, वो पूछेगा। इससे ज्यादा कुछ बाहर का पूछेगा नहीं, सीरीज से पूछ देगा, यही सब रहता है बस। अब थोड़ा सा एक दो को बेलन शंकु का सूत्र याद कर लीजिएगा, उसी सूत्र पर रहेगा, इससे ज्यादा कुछ बाहर का पूछेगा नहीं। तो अब सिंपल देखिए और मारिए को हो सकता है ट्रेन से पूछ दे संबंधित या नाव धारा संबंधित, बस यही रहेगा। <laughs> पढ़ लीजिएगा ना, 15 प्लस मारिएगा, पेन लगाने की जरूरत भी नहीं होगा, समझ लीजिए पेन के भी जरूरत नहीं पड़ेगा आपको दोस्तों। ऐसा क्वेश्चन पूछता है, इतना आसान मैथ का क्वेश्चन पूछता है, समझ लीजिए, ठीक है। आगे देखिए Hindi और English, <laughs> भैया Hindi और English से बता दे, देखिए क्या पूछेगा Hindi से, पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, अनेक शब्दों का एक शब्द, इसके अलावा वाक्य शुद्धि, समास, संधि, ठीक है। गगनचुंबी कौन सा समास है, कमेंट करके बताइए, ठीक है। लंबोदर, लंबा हो जिसका उदर, कौन सा समास है, पढ़े हैं कभी के नहीं पढ़े हैं, करा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। सारा क्लास चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा, यही सब पूछेगा, कुछ ज्यादा इधर उधर नहीं पढ़ना है।
सिलेबस तो दोस्तों आपने देख लिया, अब इसकी प्रैक्टिस दोस्तों आज से स्टार्ट कर देनी है और चक्षु पब्लिकेशन का दोस्तों आपको बुक ले लेना है, ठीक है। देखिए प्रैक्टिस इसलिए स्टार्ट करना है क्योंकि एग्जाम में भैया समय खत्म हो जाता है और सारा क्वेश्चन हम नहीं देख पाते, तो इसलिए आपको प्रैक्टिस करना जरूरी है। तो चक्षु पब्लिकेशन का प्रैक्टिस सेट लेना है, 2450 बहुविकल्पीय प्रश्न और 20 प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोस्तों लिंक है, वहाँ से ऑनलाइन खरीद सकते हो या नज़दीकी दुकान से भी खरीद सकते हो। तो बेस्ट बुक होने वाला है एसआई पोस्ट के लिए और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल पोस्ट के लिए, ठीक है।
अब लगते हैं स्टूडेंट क्या करते हैं ना भाई, पूरा का पूरा मतलब Hindi का पूरा पूरा आपका जितना बुक है ना सब पढ़ने लगता है भैया, सब स्मार्ट तरीके से पढ़ोगे ना। ग्रुप डी के एग्जाम में क्या हुआ था दोस्तों, आप लोगों ने पेपर दिया होगा रेलवे ग्रुप डी का, तो क्या हुआ था, जो बच्चे 5 साल से तैयारी कर रहे हैं, 4 साल से तैयारी कर रहे हैं, वो भी 70 से 80 के बीच में दोस्तों टच करके आए हैं। और जो बच्चा 6 से 1 महीने का, ठीक है, 6 मंथ से लेकर दोस्तों 1 साल का तैयारी कर रहा है, वो भी 70 से 80 टच करके आया है। अब रीजन क्या था ना, जो स्मार्ट तरीका से जो नहीं पढ़ेगा ना दोस्तों, वो पढ़ते रह जाएगा, पूरा किताब आईएएस बनना है क्या था आप लोगों को, तो पूरा किताब पढ़ रहे हो। स्मार्ट तरीका से जितना सिलेबस होता है अकॉर्डिंग पढ़ो। इधर अब करंट अफेयर बताओ, आप लोगों ने पढ़ के गया था, कितना करंट अफेयर आपका बुक में से आया था, एक भी मार्क आया, एक से जो ज्यादा ज्यादा मारा होगे, बाकी आउट ऑफ मतलब सब सिलेबस का था। कुछ समझ में आ रहा था करंट अफेयर? हो सकता है किसी का एग्जाम में मतलब किसी का शिफ्ट आसान पूछ दिया हो, लेकिन 90% दोस्तों मतलब करंट अफेयर था, पढ़ने लायक था ही नहीं, बुक से बाहर का था, इधर उधर का आंसर पूछ दिया था। स्मार्ट तरीके से पढ़ोगे ना सक्सेस जरूर मिलेगी, तो ज्यादा इधर उधर नहीं भरना है, ठीक है। कंप्यूटर का दोस्तों क्या पढ़ना है, देखिए शॉर्टकट जितना होता है दोस्तों वो पढ़ लीजिएगा, कंप्यूटर का इतिहास पढ़ लीजिएगा, इसका जितनी भी पीढ़ियाँ हैं कंप्यूटर संबंधी यही सब पूछता है। शॉर्टकट भैया ये कंट्रोल प्लस आर ये किसके लिए है, अंडू करने के लिए कौन सा शॉर्टकट है, ये सब मतलब देखिए इसके लिए लूसेंट का एक बुक है, अच्छा बुक है, वो पढ़ लीजिएगा ना, कंप्लीट हो जाएगा। एक बार देखते चल जाइएगा, कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो यही दोस्तों सिलेबस, सिलेबस को अकॉर्डिंग पढ़िएगा सारा। इसमें जीके जीएस नहीं पढ़ना है कि भैया माथा हमें चकराना है, जीके जीएस है इसमें नहीं है, जीके जीएस समुद्र है, समुद्री नहीं, अब नदी बचा है, नदी तो पढ़कर धुआं धुआं कर दोगे आप लोग, ठीक है। तो ये आपको पढ़ना है, ध्यान रखिएगा। अब देखिए प्रीवियस ईयर 2017 में इसका वैकेंसी था, 5 साल बाद हो रहा है इसका पेपर, समझ लीजिए। सबसे पहले जनरल वाले बच्चों का क्या गया था, उसके बाद ओबीसी के बताएंगे, ठीक है, सारा का आप लोगों को क्लियर कराते हैं। देखिए उस टाइम दोस्तों 2017 में वैकेंसी में देखिए क्या होता है ना, बीएसएफ सीआरपीएफ जो भी कोई भी अर्धसैनिक बल हो वो कट ऑफ डिक्लेयर नहीं करता है भैया कितना बार सिलेक्शन हुआ। कारण क्या है ना, ऑफलाइन पेपर होता है इसलिए कट ऑफ नहीं वो जारी करता है। लेकिन हम कैसे बता रहे हैं कट ऑफ, देखिए उस टाइम जो सो हम बच्चों से हमने पूछा था, मुझे याद आ रहा है दोस्तों, देखिए जिन बच्चों का 70 आया था लगभग लगभग उनका सिलेक्शन नहीं हुआ था। जिन बच्चों का मान को चलो दोस्तों 75 के आसपास था उनका सिलेक्शन हो गया। कैटेगरी वाइज अलग अलग हो सकता है, तो उसी के बीच में हम जो सो अंदाजा लगा सकते हैं भैया 75 वाले बच्चों का हो गया है, 80 वाले बच्चों का भी हो गया, यानी 75 से 80 के बीच में दोस्तों कट ऑफ जा सकते थे। ऐसे हम दोस्तों एक तरह का अनुमान लगा रहे हैं, उसी के बीच में था, ठीक है, उससे कम नहीं था, बीच में हम बता रहे बताएंगे आपको। तो जनरल वाले बच्चों, जिन बच्चों का, ठीक है, जिन बच्चों का दोस्तों 75 टू 80 के बीच में था उनका सिलेक्शन हो गया था, ठीक है। देखिए इतना कम क्यों था ना, पिछला बार जो 100 क्वेश्चन पूछा गया था ना उस टाइम में दोस्तों कुछ जो पेपर हुआ था ना उसमें क्वेश्चन भी गलत था, 5 के आसपास 6 क्वेश्चन गलत भी था, तो ये भी ध्यान रखिए। 95 पर मान के चलते हैं, 95 पे ही कटअप था, इस तरह कमी था, इस मतलब उस तरह का माने जाए तो पंचानवे क्वेश्चन पे ही था इतना, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। ओबीसी की बात करें ना तो ओबीसी वाले बच्चे, ठीक है, 70 टू 80 जिनका था उनका हो गया था, ठीक है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी उस टाइम नहीं था, हम नहीं बता रहे। एससी वाले बच्चे ध्यान समझिएगा, जिनका दोस्तों 65 टू 70 था उनका सिलेक्शन हो गया था। और एसटी वाले बच्चों का ध्यान समझिएगा, एसटी वाले बच्चों का बासठ, सिक्सटी टू से सिक्सटी सेवन गया था, इतना के बीच में ही था, अब इतना था। अब इस बार, पिछला बार तो दोस्तों कम फॉर्म भरा गया था, इस बार इस बार दोस्तों 10 लाख के आसपास फॉर्म भरा गया होगा। मतलब अब कंपटीशन का देख लो ना कितना जमाना हो गया है, एग्जैक्ट तो किसी को पता नहीं कितना फॉर्म भरा गया, लेकिन हमें ज़्यादा ही मान के चलना है कि भैया ज़्यादा ही फॉर्म भरा जाएगा, ठीक है। तो अच्छा खासा फॉर्म भी गिरा होगा इस बार, ठीक है। अब इस बार कितना एक्सपेक्टेड तो बता पाना मुश्किल है दोस्तों, ठीक है। एक हम सेफ स्कोर बता सकते हैं भैया इतना मिनिमम इतना तो जाएगा ही जाएगा। देखिए जनरल वाले बच्चे कम से कम पचासी प्लस पर आपका काम होगा। ओबीसी वाले बच्चे आप लोगों को भी दोस्तों कम से कम 82 लाना होगा, ठीक है। ईडब्ल्यूएस वाले बच्चे 80 प्लस, एससी है, ठीक है, ध्यान समझिएगा। एससी वाले बच्चे 75 प्लस, बाकी एसटी वाले बच्चे भी लगभग लगभग 75 के आसपास लाइएगा ना, तभी सिलेक्शन होता है प्लस। इतना नंबर से कम पर सिलेक्शन नहीं होगा। इस बार कंपटीशन भैया फाड़ू है। 2017 में ऑनलाइन पढ़ने को उतना माध्यम नहीं था, नया नया जियो का सिम आया था, फोर जी चला रहे थे। अब तो भैया सभी के पास है, तो पढ़ने का माध्यम भी बदल गया है। स्मार्ट पढ़ाई कीजिएगा ना, सफलता मिलेगी। पूरा किताब नहीं पढ़ना है, जो हमने बताया मैथ का वो चैप्टर पढ़ लीजिए, प्रैक्टिस डेली दोस्तों बुक स्टार्ट कर दीजिए। और दोस्तों यही आपको बताना था बस। अब देखिए सैलरी कितना मिलता है ना, वो भी बता देते हैं। स्टार्टिंग जो सैलरी आपको मिलेगा ना दोस्तों पच्चीस हज़ार से प्लस ही मिलने वाला है, ठीक है, पच्चीस हज़ार प्लस मिलेगा। जॉब प्रोफाइल क्या होता है, हेड कांस्टेबल का काम होता है दोस्तों कंप्यूटर पर, इस पर टाइपिंग भी मांग रहा है, ये भी ध्यान रखिएगा, पास हो जाइएगा तो टाइपिंग भी होगा। अब आप लोग बोलिए कि इतना कटअप, जी बिल्कुल इतना कटअप जाएगा। टाइपिंग, टाइपिंग होगा दोस्तों, टाइपिंग में ही बच्चे डिस्क्वालीफाई करेगा। तो टाइपिंग दोस्तों इसमें होता है। टाइपिंग कहने का मतलब क्यों आ रहा है, हेड कांस्टेबल का काम जो जॉब होगा ना, आपका ऑफिस वाला काम होगा, कंप्यूटर पर डाटा एंट्री का काम होगा, हेड कांस्टेबल का बता रहा हूँ। तो अच्छा काम है, फील्ड जॉब नहीं है, रिस्क वाला जॉब नहीं है, कंप्यूटर पर काम कीजिएगा, ठीक है। तो यही जॉब होगा, ऑफिस में काम देगा। फिजिकल कब हो सकता है, नवंबर जनवरी तक रिजल्ट आएगा, उसके बाद दोस्तों फरवरी तक नहीं होगा, मार्च से हो सकता है कि आपका फिजिकल स्टार्ट कर दे, ठीक है, मार्च तक, इससे पहले नहीं होगा, ठीक है। दो महीने कम से कम रिजल्ट देने में लगा ही देगा, ठीक है। जॉब प्रोफाइल मैंने आपको बता दिया, ऑफिस वाला जॉब है, ठीक है। तो ऐसे तैयारी कीजिए, निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। चलिए यही आपको बताना था भैया। आप लोग पूछ रहे थे ना कि सर कैसे पढ़ाई करें, बता दीजिए। संपूर्ण सिलेबस हमने आपको बता दिया और कटअप भी बता दिया। कोई सवाल हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा। धन्यवाद।